चेंदल में इस जिद्गी की छलाम शिकार ने सिखाया शिकारी को सबग ऐसी चंग की मौत भी रह गई तन अब सर आपने देखा होगा की शिकारी आया और शिकार का काम तमाम कर गया लेकिन कई बार शिकार करना इतना भी आसान नहीं होता यहां तो शिकारी गचे पर गचे खा रहा है देखने पर लग रहा था कि आज यह बाज इस खरभोश को आराम से पकड़ लेका लेकिन तभी खरभोश ने अपने तलेटिक स्किल दिखाई और बाज के हाथ से चिटा गया बाज न चाहते हुए भी देखता रहे गया लेकिन बाज अभी हिम्मत नहीं हाने वाला था आफिर एक शिकारी हाथ में आए इस शिकार को कैसे असानी सी जाने दे सकता था बाज एक बाज फिर खरवोश को पकड़ने की कोशिश करता है बाज एक माहिर शिकारी है लेकिन आज इस खरवोश ने जैसे हाथ में नाने की कसम खा रखी थी खरवोश भागते भागते अपना रास्ता बदल लेता है और बाद अपने शिकार को सिर्थ देखता ही रह जाता है क्योंकि बाद के लिए हवा में अपना रास्ता बदलना इतना असान नहीं था और आज इस शिकारी को ये खरवोश नहीं मिलने वाला था यहां भी शिकार एक खरवोश ही था लेकिन शिकारी एक एगल थी एगल अपने शिकारी अंदाज में खरवोश का फीछा कर रही थी शिकार करने के लिए शिकारी जबीन से महस कुछ इंच उपर ही उड़ा ही थी दीरे दीरे फासला कम होता जा रहा था एगल के पंजे शिकार को बस दवोच नहीं वाले थे कि अचानक खरवोश ने हवा में कई फीट उची च्छलांग लगा थी शिकारी को भी खरोश के इस दवोच की उन्मी नहीं थी जैसे एक खरोश ने छिकार हिवा में शिकारी के उपर था और शिकारी शिकार के नीचे सिर्फ हैरान होसकता था उसके इलावा कुछ नहीं लेकिन ये दौड यहीं खत्में ही होने वाली थी एक बर फिर eagle ख्रवोष को निशाना बनाती है ख्रवोष अपनी पूरी रथतार में भाग रहा होता है और eagle उसके काफी करीब पहुง जाती है लेकिन तबी ख्रवोष अपनी तकनीक में फिर बदल करता है और अपने भागने की दिशा बदल लेता है और एक काफी उची छलांग लगाता है यह जिंदगी की छलांग थी एक बार फिर शिकारी के पास कोई रास्ता नहीं बचा था और शिकार अपने रास्ते निकल जाता है